नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करते हो आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करते हो सभी अच्छे होंगे। और यहाँ पे हो रही है सुबह की टाइम, तो, तो आप देख सकते हैं मैंने चाय बना लिया था सबसे पहले और चाय पी भी लिया। और यहाँ पे जो है बच्चे सो रहे हैं, अभी तक नहीं उठे हैं। और कल से जो है इनका स्कूल का टाइम भी चेंज हो चुकी है, तो मुझे थोड़ा सा जल्दी उठना पड़ रहा है इस वजह से। तो चाय वगैरह पीने के बाद में मैं यहाँ पर आ गई हूँ फिर से रसोई में और मैं रोटी उतना ही बना रही हूँ जितना कि बच्चों की। एक तो सोनू लंच में बॉक्स में ले जाता है, क्यों अभी वो एक ही ले जाता है और एक भी नहीं खाता है, एक में से भी मतलब थोड़ा सा मुंह में दे देता है, बाकी का वैसे ही वापस लेके आता है। तो एक रोटी उसके लिए और एक रोटी जो है गला के रखूँगी, गला के मतलब पानी में सॉफ्ट होने के लिए रख दूँगी। जब वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा फिर मसल के दोनों को खिलाऊँगी। और बाकी जो है दो रोटी वो मेरे लिए है नाश्ते के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आटा भी लगा लिया था और हाथों हाथ जो है रोटी भी बना रही हूँ। और सब्जी मैंने पहले नहीं बनाया है क्योंकि सब्जी जो है बनने में थोड़ा सा मतलब जल्दी हो जाएगा, क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर की सब्जी। लेकिन है ना पिछले रात जो है मैं मटर लाई तो थी, लेकिन उसे छिलकर नहीं रखी थी, तो वो वैसे ही रखी हुई है, तो उसमें टाइम लग जाएगा। और रोटी जो है सॉफ्ट होने में टाइम लग जाती है और उसे थोड़ा सा खिलाकर भेजना है, यानी आधी रोटी जितना जो भी एक रोटी गलाऊंगी उसमें से आधा वो खाता है और आधा यानी दोनों भाई एक साथ खाते हैं। तो पिछले रात जो है बच्चों ने पता नहीं चिमटा कहाँ रख दिया रोटी सेकने वाली, तो अभी है ना मुझे हाथों से सेकना पड़ रहा है, मुझे वो चिमटा मिला नहीं था और मैंने पूरे घर में ढूंढ लिया है। तो आप देख सकते हैं हाथों से रोटी सेकने में बहुत तकलीफ़ होती है और गर्म भी लग रही है, बार बार चूल्हा भी बंद हो रही है, लेकिन क्या कर सकते हैं, ऐसे काम करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन फ़िलहाल तो मेरे पास नहीं है। और सुबह सुबह का टाइम है, अगर ढूंढने लग जाऊंगी तो मिलेगा भी नहीं और बच्चे खेल के पता नहीं कहाँ डाल देते हैं। तो आप देख सकते हैं इसी तरह रोटी मतलब एक सेकने में कितना टाइम लग रहा है। और ऊपर से जो है हाथों में भी बहुत ही ज़्यादा गर्म लग रही है और देख भी लिया मैंने पूरा, लेकिन मुझे मिला ही नहीं था। और यहाँ पे जो है मैंने दूसरी रोटी सेक लिया, तीसरी भी तावे पर डाल दिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जो है सारे रोटी बना लिया था और उसके बाद रोटी को तोड़ भी लिया था, जो मैंने इसमें गर्म पानी देके सॉफ्ट होने के लिए रख दिया और उसके ऊपर ढक्कन देके और इस तरह से वजन देके रख दिया। वजन देके रखने से इसमें है ना हवा नहीं जाती है, इसकी वजह से जो है जल्दी रोटी सॉफ्ट हो जाती है। तो चलिए अब हम तैयारी कर लेते हैं सब्जी की। तो सब्जी भी मुझे इतनी बनानी है जितना कि बाबू ले। वैसे तो बर्तन मांज कर रखते हैं और सूखा कर भी रखते हैं, लेकिन फिर भी एक बार पोंछ कर ले लेती हूँ, क्योंकि चूहा जो होता है ना वो कई बार उसके ऊपर जाता है। और अभी भी मेरा घर का जो है पूरी तरह से शिफ्टिंग मतलब ठीक नहीं हुआ है और आपको पता ही होगा मेरी कंडीशन फ़िलहाल कैसी चल रही है। तो इस टाइम मेरे पास पैसे भी नहीं है और दूसरी बात जो है इसके पापा का सारी मतलब जो हो रही है मेरे साथ में, आप लोगों को पता है मेरा कंडीशन। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई को चढ़ा दिया था गैस पर और थोड़ा सा मटर छिलूँगी जितना को बाबू के लिए चाहिए, और इसमें थोड़ा सा ना हरी सब्जी भी ऐड करूँगी, इसलिए भी मटर थोड़ा कम ही छिलूँगी।
तो देखिए दोस्तों, मैंने मटर छील लिया था तो यहाँ पे एक मुट्ठी जितना मटर है और उसके साथ ही एक बहुत ही छोटा सा आलू ले लिया है जो कि बाबू के लिए काफ़ी है और जो बच जाएगा इसमें से वो छोटू या फिर मैं दोनों में से कोई भी खा लेंगे। वैसे छोटू तो अभी खाता नहीं है तो मैं ही मतलब रोटी है ना उसके साथ खा लूँगी, चाय के साथ अगर नहीं खाई तो। तो आप देख सकते हैं जल्दी जल्दी में जो है मैं बहुत ही छोटे छोटे आलू काट रही हूँ, क्योंकि नहीं बड़ा काटूँगी ना तो पकने में टाइम लगेगा। और इस छोटे आलू से भी थोड़ा सा बचा लिया है, क्योंकि वो भी थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि मैं इसमें हरी सब्ज़ी ऐड करने वाली हूँ। और अभी मैं यहाँ पे खाने के लिए है ना सरसों का तेल दो चार दिन से यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि बाबू का जो जुकाम खांसी है वो सही होने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रही हूँ। और ऊपर से जो है अकेली औरत को मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाती है। और हमारे यहाँ पे जो है मेडिकल का थोड़ा सा प्रॉब्लम है और बस ऑटो वगैरह कुछ भी यहाँ पे मतलब नहीं मिलता है। तो आप देख सकते हैं सारे सब्जी मिलाकर भी मतलब कितना सा हो रहा है। तो सबसे पहले है ना आलू को है ना अच्छे से धो लूँगी और ये जो है मीठा पानी है, फ्लोराइड का पानी का मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ। और यहाँ पे बीच में छोटू बैठ गया है और हटने का नाम नहीं, और यहाँ पे वो तब तक रहेगा जब तक मैं किचन में काम करती रहूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने तेल में जो है जीरा डाल दिया है और अब आलू को धो के डाल रही हूँ। और यहाँ पे छोटू जो है बार बार घूमे जा रहा है और अपना खिलौना भी वो यहाँ पे रख दिया है बीच में और खेले जा रहा है। और मैं भी यहाँ पे काम कर रही हूँ, लेकिन कई बार परेशानी हो रही है, लेकिन क्या कर सकते हैं, बच्चा है वो तो हटेगा नहीं, मुझे ही इस तरह से काम मैनेज करना पड़ेगा। तो देखिए वो एक बार फिर से दरी पर बैठ गया और यहाँ मैं लेके आई हूँ यहाँ पे मेथी। तो मेथी को है ना मैं पहले छाट कर रख दी थी, तो इसी तरह मैं जब टाइम मिलती है ना छाट कर रख देती हूँ, इससे खाना बनाते टाइम क्या है जल्दी हो जाती है, खास करके सुबह जब लंच बॉक्स बनाना हो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक मुट्ठी मेथी लिया है, इसे ज़्यादा नहीं लूँगी क्योंकि बच्चे इतना ही खाते हैं और इसमें से बचेगा, इतना तो खाएंगे नहीं। तो पहले तो मैं फ्लोराइड के पानी से दो से तीन बार धो लूँगी, उसके लास्ट में जो है मीठा पानी से धोऊंगी। तो जी मैंने मेथी को अच्छे से धो लिया है और आप देख पा रहे होंगे अब बीच में से चीरा लगा के अब थोड़ा बारीक बारीक काट लूँगी, क्योंकि बच्चों के मुंह में अगर बाइट्स में आ जाता है ना तो उन्हें खाना पसंद नहीं होता। और देखिए छोटू मुझे कह रहे हैं आप साइड दे दो मुझे, आ, मुझे खेलने की जगह नहीं मिल रही है। तो मैंने कहा आ जाओ जी आप ही आ जाओ। तो देखिए वो एक वो होता है ना प्लग वाले तार, वो ले लिया है और उसे मतलब चारों तरफ घुमा रहा है और बोल रहा है कि मुझे जगह नहीं मिल रही खेलने के लिए। तो फाइनली जो है मैंने इसमें आ, मेथी को भी काट कर डाल दिया है और इसके साथ जो है एक छोटा सा टमाटर लिया है, इसे भी डाल दूंगी। आलू को मैंने बारीक काट लिया है तो इस वजह से जो है टमाटर का असर नहीं पड़ेगा ज़्यादा। तो चलिए टमाटर को भी मैं साथ में डाल दूंगी। तो आप देख सकते हैं मैंने टमाटर काटने के बाद में सब्जियों में डाल दिया है और ऊपर से डाल रही हूँ हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, यानी जो भी मसाला ऐड करना है वो भी डाल रही हूँ। और डाल के है ना इसे ढक दूँगी, क्योंकि है ना मैं अभी उसे तैयार करने के लिए जाऊँगी सोनू को, नहीं तो है ना और ज़्यादा लेट हो जाएंगे। तो देख सकते हैं और नौ बजे का जो टाइम है ना ये थोड़ा मेरे लिए मतलब अटपटा सा हो जाता है, क्योंकि बहुत ही जल्दी का काम हो जाता है, क्योंकि छोटू भी उठ जाता है और सोनू भी उठ जाता है, दोनों का एक साथ मतलब काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाती है, चाहे मैं कितनी जल्दी उठ जाऊँ नहीं हो पाता है।
तो आप देख सकते हैं कचरा को भी उठा के साइड में रख दिया और इसी के साथ जो है छोटू बार बार बोले जा रहे हैं, आप साइड में हटो, मुझे जगह नहीं मिल पा रही है। तो देखिए जी, थोड़ी देर बाद में मेरा जो सब्ज़ी है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, लेकिन है ना नीचे से हल्का सा चिपक गया है तो मैं उसमें पानी डाल दी हूँ। पानी डाल के उसे अच्छे से हिला के फिर से एक बार ढक दूँगी। तो दोस्तों, इसी के साथ मैंने जो है सोनू का लंच बॉक्स पैक कर दिया है और मैंने देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा सब्ज़ी डाल दिया है, उसे इतना ही सब्ज़ी चाहिए था, बाकी का जो है रखी हुई है और ये है एक रोटी तो उसका लंच बॉक्स तैयार है। तो चलिए उसे स्कूल भेज देते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ढल चुकी है दोपहर और यहाँ पे दोनों बच्चे सो रहे हैं। सोनू अभी तक सोया नहीं है और छोटू को देख सकते हैं, उसे तकिया तो उधर है, लेकिन वो सो इधर रहा है। और मेरे लिए मैंने बना लिया है यहाँ पे मैगी, ऊपर से थोड़ा सा घी डाला है, लेकिन मैगी ठंड होने की वजह से वो घी जो है पिघली नहीं है और एक खीरा।
तो दोस्तों फाइनली मैगी वगैरह खाने के बाद में अब थोड़ी देर मैं भी रेस्ट कर लेती हूँ और आज की वीडियो को यही एंड करती हूँ। मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।